तीसरा एक और सम मैंने एक्सप्लेन भी किया, दो सम तो मैं खुद से लिखा हूँ। था, बहुत सारे बच्चों ने उस टॉपिक को स्किप किया। लोगे तो नीचे दोस्तों मैग्नीट्यूड कैसे आएगा, प्लीज ध्यान देना। दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम वेक्टर डिफरेंशिएशन स्टार्ट कर रहे हैं। दो से तीन लेक्चर में दोस्तों इसे हम कंप्लीट कर देंगे। मैं ये वादा कर रहा हूं कि वन या टू वीक में पूरा का पूरा ये पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, जितना आप रिस्पॉन्स दिखाओगे। अगर आज ही आप लेक्चर्स देखना स्टार्ट कर दे रहे हो, मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है, तो कल तुरंत आपको इस टॉपिक पे दूसरा लेक्चर भी दिखाई देगा। तो दोस्तों इसके बाद मैं जैसे ही ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद मैं लूंगा वेक्टर इंटीग्रल और पूरा का पूरा पार्ट हम कंप्लीट करेंगे। अब साथ में मैं आपको ये बता दूं कि वेक्टर का जो टॉपिक था हमारा ट्वेल्थ में भी था, बहुत सारे बच्चों ने उस टॉपिक को स्किप किया था, बट यहाँ पे तो दोस्तों हमें पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत ज्यादा वेटेज के लेसन है। अब दोस्तों यहाँ पे इस टॉपिक को कवर करने के लिए बहुत प्रॉब्लम आ रहा है कि ट्वेल्थ की चीजें कैसे हो, तो यहाँ पे सभी चीजें मैं लेकर आया हूँ। ट्वेल्थ की चीजें पहले हम रिवाइज करेंगे स्टार्टिंग के दो तीन मिनट में, then हम अपने टॉपिक पे आ जाएंगे। तो मेरे लेक्चर्स को देखने के बाद आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगा। दोस्तों सबसे पहले देखो, इतनी चीजें आपको ट्वेल्थ की पता रहनी चाहिए थी। चलो मैं यहाँ पे रिवाइज कर रहा हूँ। इनडायरेक्टली ये वेक्टर अलजेब्रा का पूरा का पूरा टॉपिक है। जैसे यहाँ पे देखो वेक्टर ए वेक्टर को मैं ले रहा हूँ, यहाँ पे टू आई है, प्लस फाइव जे है और प्लस सिक्स के है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लिया, अगर मुझे सपोज ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ ए। तो कभी भी अगर आपको मैग्नीट्यूड ऑफ ए निकालने के लिए आया तो आप कैसे निकालोगे, ये सेम अंडर रूट में लोगे और ये जो नंबर्स दिया है उसको सेम स्क्वायर फॉर्म में यहाँ पे लिखोगे। तो इस तरह से आप मैग्नीट्यूड को सॉल्व करके आप निकाल सकते हो। तो ये भी आपको बेसिक समझ में आ गया। नेक्स्ट बेसिक है दोस्तों, अगर समझो यहाँ पे two I plus four J plus six K है और यहाँ पे दोस्तों three I plus five J minus six K है। अगर आपको दोस्तों दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालना है, क्योंकि इस पूरे लेसन में देखो यहाँ पे डॉट है, समझ जाना, दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालना है तो इस पूरे जो हम टॉपिक को कवर करेंगे तो उसमें डॉट क्रॉस ये सब बीच बीच में सब आता रहेगा, जो ट्वेल्थ की चीजें हैं। तो यहाँ पे ये भी मैं रिवाइज करा रहा हूँ कि कभी भी अगर आपको इसका डॉट प्रोडक्ट निकालना है तो आप क्या करो, आई के आगे कौन सा नंबर है दोस्तों टू, यहाँ पे आई के आगे क्या है थ्री, दोनों को आपने मल्टीप्लाई किया। सेम यहाँ जे के आगे दोस्तों क्या है फोर, किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे फाइव। सेम यहाँ के के आगे दोस्तों सिक्स है और के के आगे दोस्तों क्या है माइनस सिक्स। बस इस पूरे को आप कैलकुलेट कर दो पूरे कैल्सी में लेके और ये आपका ए डॉट बी आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसे आप क्या कर सकते हो दोस्तों, ये भी मैंने आपका रिवाइज करा दिया। अब देखो यहाँ पे ए क्रॉस बी अगर आपको निकालना है तो दोस्तों इस टाइप में हम क्या करते हैं, आई जे के, इसको हम डिटर्मिनेंट से सॉल्व करते हैं, डायरेक्ट नहीं सॉल्व कर सकते। यहाँ पे अब ए का वैल्यू क्या है दोस्तों, जो भी वैल्यू है उसका टू फोर और के के आगे क्या है दोस्तों सिक्स, और वैसे ही बी के आगे यहाँ पे क्या है थ्री फाइव और यहाँ पे क्या है दोस्तों माइनस सिक्स। अब इसको आपको क्या करना है दोस्तों, डिटर्मिनेंट से सॉल्व करना है। ये भी मैंने आपको इसके पहले कभी ना कभी बताया होगा, बट ये भी मैं सम सॉल्व करते टाइम बता दूंगा किस तरह से सॉल्व करना है। अब दोस्तों यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट हमने ट्वेल्थ में पढ़ा था, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था हमारे ट्वेल्थ के लिए। तो अगर कभी भी डॉट और क्रॉस दोनों साथ में आया तो उसको हम स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट से सॉल्व करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको वेक्टर ए दिया होगा, वेक्टर बी भी दिया होगा और वेक्टर सी भी दिया होगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम डिटर्मिनेंट का हेल्प लेंगे। वेक्टर ए का जो भी वैल्यू होगा, समझो इसका वैल्यू थ्री टू थ्री फोर है, वेक्टर बी का जो भी वैल्यू होगा थ्री फोर फाइव और वेक्टर सी का जो भी वैल्यू होगा सिक्स माइनस वन थ्री। बस यहाँ पे आप लिखो और उसको सॉल्व कर दो तो ये इसका वैल्यू है। तो कभी भी अगर आपको इसे सॉल्व करना है तो समझ जाना डिटर्मिनेंट लेना है। हाँ, यहाँ पे आई जे के नहीं लेना है जैसे हमने यहाँ पे लिया था। अब दोस्तों यहाँ पे यूनिट वेक्टर बहुत बार पूछा जाएगा कि यूनिट वेक्टर क्या होता है। तो यूनिट वेक्टर मतलब दोस्तों क्या होता है, vector upon its magnitude, same vector का। फॉर एग्जांपल अगर समझो मैं ए वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकाल रहा हूँ तो यूनिट वेक्टर का ये सिंबल है, हम ए कैप देंगे। हम क्या करेंगे, ऊपर ए वेक्टर लेंगे और नीचे दोस्तों उसी वेक्टर का हम क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड लेंगे। अब आपको मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं यहाँ पे मैंने सिखाया। इतनी बेसिक चीजें अगर आपको पता है तो ये लेसन में जान में जान आ जाएगी, बहुत अच्छे से लेसन समझ में आएगा। बट आप सभी लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो के नीचे कमेंट करना, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, वीडियो को लाइक करो। ऐसे नहीं कि सेल्फीज की तरह की नहीं मेरा काम हो गया तो मुझे भी थोड़ा मोटिवेट करो यार। मैं देखो आपके, आप कमेंट कर रहे थे, मैंने आपके लिए लेक्चर लेकर आया। अगर आप अच्छे से आज ही इस लेक्चर को कवर कर दे रहे हो तो देखो नेक्स्ट लेक्चर आपको कल ही मिल जाएगा। चलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट, देखो यहाँ पे, हाँ अब आपका यहाँ पे मेन टॉपिक स्टार्ट हो गया है और इसके अंदर मैं बताते भी जाऊँगा। जितनी चीजें मैं करा रहा हूँ अगर आपने अच्छे से किया तो बहुत अच्छे से ये लेसन आपका हो जाएगा। देखो यहाँ पे सबसे पहला एक टर्म आएगा ऑपरेटर। ऑपरेटर को ही हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं दोस्तों, डेल। अब यहाँ पे डेल मैंने लिखा है तो इसका फॉर्मूला क्या है दोस्तों, डेल का फॉर्मूला है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आई जे के लिखा है और आई के साथ क्या आएगा दोस्तों, del by del x, J के साथ क्या आएगा दोस्तों, डेल बाय डेल वाई और जे के साथ, के के साथ क्या आएगा दोस्तों, डेल बाय डेल जेड। तो ये पूरा का पूरा दोस्तों इसका फॉर्मूला हो गया। I think मुझे लग रहा है कि आपको याद भी हो गया और मैं हमेशा इस तरह से फॉर्मूले लिखता हूं कि आपको याद भी होते जाए। ये फॉर्मूला उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे ग्रेडियंट है, बार बार आपको हर एक इस पूरे लेसन में ये चीज फाइंड आउट करना होगा। तो बस यहाँ पे आप क्या करो पता है, फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। ये फाइव से आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, सबसे पहले आपको स्टार्टिंग में तो इसका फॉर्मूला पता है डेल बाय डेल एक्स, यहाँ पे ही पता है डेल बाय डेल वाई और यहाँ पे ही पता है दोस्तों डेल बाय डेल जेड। बस ये फाइव से मल्टीप्लाई हुआ तो यहाँ पे भी फाइव आया, यहाँ पे भी फाइव आएगा और यहाँ पे भी फाइव। तो दोस्तों ये हमारा पूरा का पूरा फॉर्मूला यहाँ पे तैयार हो गया। तो ये फॉर्मूला आपको अच्छे से अपने दिमाग में क्या करना है दोस्तों, बिठा लेना है। वीडियो को रोक के एक बार इसका क्या करना है, आपको प्रैक्टिस कर लेना है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट की ओर। नेक्स्ट पार्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ये पार्ट भी ऐसा मैं जादू की तरह आपको सिखा दे रहा हूं कि आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगा। यहां पे क्या पूछा है दोस्तों, डायरेक्शनल डेरिवेटिव। तो देखो डीडी मतलब directional derivative of phi in the direction of A bar. यहां पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कौन से वेक्टर के डायरेक्शन में है। तो दोस्तों यहां पे क्या लिखा है कि डायरेक्शन, यहां पे हमें क्या करना है, डायरेक्शन डेरिवेटिव निकालना है। तो डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना है तो सेम आपको ग्रेडियंट आपने पीछे पढ़ा है, आपने सेम पढ़ा है कि नहीं, ग्रेडियंट अब भी पढ़ा ना आपने, यही सेम लेना है हमें। और ये सेम को हमें क्या करना है पता है, जो भी हमारा यहाँ पे इन दी डायरेक्शन ऑफ जो भी वेक्टर है, देखो वेक्टर ए है इन दी डायरेक्शन ऑफ, तो इसके साथ क्या करना है, इसका डॉट निकालना है। डॉट कैसे निकालते हैं मैंने सिखा दिया है। और नीचे दोस्तों इसका क्या करना है, मैग्नीट्यूड लेना है। अब दोस्तों अगर इन केस, इन केस अगर समझो ऐसा होता D D of phi in the direction of A, A B bar होता, अगर समझो in the direction of A B bar होता तो ये कैसे बन जाता फॉर्मूला, ये सेम आता है, यहाँ पे डॉट, यहाँ पे क्या आता दोस्तों ए बी बार, और नीचे क्या हो जाता दोस्तों ए बी बार का हम क्या करते हैं दोस्तों मैग्नीट्यूड लेते हैं। तो जो भी लाइन या जो भी वेक्टर्स के डायरेक्शन में होगा उस तरह से हमें लेना है। सम जब सॉल्व कराऊंगा तो बहुत अच्छे से समझेगा, टेंशन मत लेना। अब दोस्तों यहाँ पे मैक्सिमम डायरेक्शन, डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स अगर आपको फाइंड आउट करना है तो बहुत ईजी है, जो आपने ग्रेडियंट के लिए पीछे याद किया है यही सेम आपको क्या करना है, इसका मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है। पहले ये फाइंड आउट करो, उसका मैग्नीट्यूड निकाल दो, उससे हम क्या बोलते हैं मैक्सिमम डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स। अगर कभी भी इनकेस एग्जाम में पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए। अब तो इसके बाद एक वीडियो के नीचे कमेंट तो होना चाहिए कि सर मजा आ गया, इससे ज्यादा दोस्तों कुछ नहीं है। फर्स्ट पार्ट पूरा का पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। देन इसके बाद अब इससे रिलेटेड बस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब दोस्तों चलो one by one question start करते हैं। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, फाई का हमें वैल्यू दिया है। देखो हमें फाई का जो भी वैल्यू दिया मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, phi which is equal to x z square phi y z plus x z. Find the value of, हमें क्या करना है दोस्तों यहाँ पे देखो डेल फाई का हमें क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो डेल फाई का वैल्यू आपको फॉर्मूला पता है, देखो यहाँ पे मैं डेल फाई का फॉर्मूला लिख रहा हूँ। फॉर्मूला क्या था दोस्तों, आई प्लस जे प्लस यहाँ पे क्या था दोस्तों प्लस के। उसके बाद भी आपको पता है दोस्तों, उसके बाद क्या हम लेते हैं, यहाँ पे क्या आएगा del phi by del x, del phi by del y और del phi by del z. अब दोस्तों हम क्या करेंगे इसके बाद, देखो ये वाला पार्ट ऐसे ही रख रहा हूं। अब यहाँ पे हमें यहाँ पे देखो मैंने आई लिख दिया। अब यहाँ पे दोस्तों हमें ये वाले पार्ट का वैल्यू निकालना है। अब देखो मैं इस वाले पार्ट का पहले वैल्यू निकाल देता हूँ। हाँ, यहाँ पे आपको पार्शियल डेरिवेटिव अच्छे से सॉल्व करने आना चाहिए, बहुत ही बेसिक पार्शियल डेरिवेटिव की जरूरत पड़ेगी। और पार्शियल डिफरेंशिएशन आपने पहले ही पढ़ लिया, नहीं पढ़ा होगा, भूल गए होंगे, तो partial differentiation Pradeep Giri academy search करो, मेरा लेक्चर है, एटलीस्ट लेक्चर नंबर फर्स्ट देख लोगे तो काम हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे वैसे तो अभी यहीं पे काम हो जाएगा, यहीं पे समझा दे रहा हूँ। देखो दोस्तों ये फाई है, आपको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स जाना है, तो इसमें देखना है कि एक्स वाला जो टर्म है उसे आपको सॉल्व करना है, बाकी सभी टर्म कांस्टेंट हो जाएंगे। जैसे इसमें अगर आप देखोगे तो एक्स है, एक्स का क्या आएगा दोस्तों, एक्स का अगर आप डेरिवेटिव लोगे तो क्या आएगा वन, और ये वाला जो टर्म है दोस्तों वो कांस्टेंट हो जाएगा, तो वन है तो आप लिखेंगे नहीं। इसमें तो एक्स का टर्म ही नहीं है दोस्तों ये पूरे के अंदर, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा। इसके अंदर एक्स का टर्म है तो दोस्तों यहाँ पे एक्स वन हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा जेड। अब दोस्तों यहाँ पे आई हो गया, अब जे हम लिख रहे हैं। अब देखो जे का हमें विथ रिस्पेक्ट टू वाई लेना है, फिर से पूरे को लो, फाइव को विथ रिस्पेक्ट टू वाई, इसमें देखो वाई का कोई टर्म नहीं है जीरो, इसमें वाई वाला टर्म है तो वाई का वन हो जाएगा, तो बचेगा क्या दोस्तों फाइव जेड। यहाँ पे दोस्तों वाई का टर्म नहीं है तो वो भी जीरो हो जाएगा। Then दोस्तों यहाँ पे के, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू जेड लेंगे, तो इसमें जेड वाला टर्म है दोस्तों, तो जेड स्क्वायर का क्या आएगा दोस्तों टू जेड, साथ में एक्स, क्योंकि एक्स कांस्टेंट है। अब दोस्तों यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू जेड है, इसमें भी जेड वाला टर्म है तो जेड का वन हो जाएगा, तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या आएगा दोस्तों माइनस फाइव वाई, इसमें भी जेड वाला टर्म है दोस्तों तो जेड का वन हो जाएगा, तो साथ में एक्स है तो एक्स कांस्टेंट है। तो इस तरह से हम पार्शियल डिफरेंशिएशन सॉल्व करते हैं। अब दोस्तों हमें ये जो वैल्यू निकालना है वो वैल्यू हमें कौन से पे निकालना है दोस्तों, देखो हमें बोला है one comma minus one comma two, इसके ऊपर हमें ये वैल्यू निकालना है one comma minus one comma two, मतलब वन एक्स है, वाई माइनस वन है और जेड क्या है दोस्तों टू है। अब वन बाय वन हम इसे सॉल्व करते हैं दोस्तों। देखो यहाँ पे आई है, यहाँ पे जेड मतलब टू है दोस्तों, तो टू का square plus two plus J, यहाँ पे फाइव इंटू यहाँ पे टू आएगा दोस्तों के, यहाँ पे दोस्तों देखो टू इंटू यहाँ पे टू, एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों one, minus five into Y का वैल्यू कितना है दोस्तों माइनस वन, एंड दोस्तों यहाँ पे एक्स कितना है दोस्तों वन। तो फाइनली अगर हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करें तो हमारा आंसर कितना आएगा दोस्तों आई, यहाँ पे कितना आएगा फोर और टू सिक्स, यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों ये जे है, यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों टेन, और यहाँ पे दोस्तों टेंशन मत लो, इससे कैल्सी से सॉल्व करो। पता है मुझे कि हम डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं, बट कभी कभार सिंपल कैलकुलेशन में भी हमारा मिस्टेक हो सकता है, इसलिए मैं आपको आदत डालता हूँ कि आपके पास अगर कैल्सी है तो प्लीज पूरा कैल्सी का यूज करो। फाइव इंटू ब्रैकेट में minus one and then plus one, तो इस तरह से यहाँ पे तो आंसर हमें टेन दिख रहा है, फाइव फाइव इसका आएगा, ये फाइव, यहाँ पे टेन कैसे आ रहा है, फाइव वन जा, हाँ यहाँ पे हमें फोर आएगा, सॉरी हाँ टेन आएगा, फोर आएगा, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फाइव नाइन टेन, परफेक्ट है। तो इस तरह से यहाँ पे आंसर टेन आया। अब दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे फाइनली हमें, हमें इसका वैल्यू मिल गया, तो इससे मैं कैसे लिखूंगा दोस्तों सिक्स आई माइनस टेन जे और प्लस टेन के। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही सिंपल, ये हमने ग्रेडियंट का आंसर निकाल दिया, तो बहुत ही सिंपल तरीके से हमने पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व किया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे यस, यहाँ पे देखो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, शायद हो सकता है कि यहाँ वाला पार्ट ना दिखे, मैं लिख देता हूँ। Find the unit vector normal to the surface. हमें यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करना है, वो सरफेस को नॉर्मल है। अब यहाँ पे दोस्तों जो भी हमें दिखा है, देखो x y cube z square which is equal to four at, मैं लिख दे रहा हूँ, शायद आपको नहीं दिखे, minus one minus one two. जब मुझे ही नहीं दिख रहा तो आपको कैसे दिखेगा, minus one minus one two. देखो यहाँ पे हमें यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करना है, ये कॉन्सेप्ट भी हमने वीडियोस में कवर किया है, ये कॉन्सेप्ट भी हमने देखा है। प्लीज यहाँ पे ध्यान देना, बहुत अच्छे से चीजें समझ में आएगी दोस्तों। अब देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले फाई कंसीडर करेंगे। फाई आपको किसको लेना है दोस्तों, ये पूरे पार्ट को लेना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x y cube z square four यहाँ पे ले लोगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, माइनस। तो ये हमारा फाई हो गया। सेम वही है दोस्तों, यूनिट वेक्टर निकालना है तो सबसे पहले आपको वेक्टर फाइंड आउट करना होगा। तो वेक्टर फाइंड आउट करना है मतलब आपको क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों, डेल फाई फाइंड आउट करना है। डेल फाई सबसे पहले आप फाइंड आउट करो, जैसे आपने पीछे फाइंड आउट किया है, तो एक तरह से एक और प्रैक्टिस हो जाएगा आपका डेल फाई का। डेल फाई का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, I del phi by del x plus J del phi by del y plus K del phi by del Z. अब दोस्तों यहाँ पे देखो डेल फाई हमें फाइंड आउट करना है, यहाँ पे आई है। देखो ये जो हमें दिया है phi with respect to x solve करना है, तो एक्स का डेरिवेटिव वन है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, वाई क्यूब जेड स्क्वायर। और यहाँ पे दोस्तों देखो ये, ये कांस्टेंट अकेला है तो ये जीरो हो जाएगा, तो इतना ही आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जे, यहाँ पे फाई का with respect to y solve करूंगा, तो वाई सॉल्व करूंगा तो दोस्तों देखो वाई बस ये वाला पार्ट सॉल्व होगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, थ्री वाई स्क्वायर हो जाएगा, और साथ में जो एक्स है और जेड स्क्वायर है वो वैसे ही रहेगा, और ये तो कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा। एंड दोस्तों प्लस के, अब हमें with respect to Z solve करना है, तो एक्स और वाई स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, वाई क्यूब ऐसे ही रहेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको किसका बस निकालना है, जेड स्क्वायर। जेड स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, टू जेड। तो फाइनली यहाँ पे हमने पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया। अब आपको क्या करना है दोस्तों, कुछ पॉइंट आपको दिए हैं क्या, यस ये पॉइंट दिया है तो पहले ये आप पुट कर लो। अब देखो दोस्तों क्या दिया है, minus one minus one two. अब यहाँ पे देखो आई मैं लिख रहा हूँ, वाई कितना है दोस्तों, इसमें माइनस वन है का क्यूब, जेड कितना है दोस्तों, लास्ट वाला है टू का स्क्वायर, और यहाँ पे दोस्तों थ्री है, वाई स्क्वायर, वाई इसमें वाई मतलब सेकंड वाला, तो सेकंड वाले का स्क्वायर कितना आएगा दोस्तों, माइनस वन का स्क्वायर, एक्स कितना है दोस्तों माइनस वन, एंड जेड कितना है दोस्तों टू का स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, के एक्स कितना है दोस्तों, इसके अंदर एक्स देखोगे तो कितना है दोस्तों माइनस वन इंटू वाई कितना है दोस्तों माइनस वन का क्यूब, एंड दोस्तों यहाँ पे टू इंटू जेड कितना है दोस्तों टू। अब यहाँ हमने पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया। अब पूरा का पूरा पार्ट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो del phi minus one minus one two. अब यहाँ पे अगर मैं देखो एक एक पार्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, ब्रैकेट ले रहा हूँ, माइनस वन का क्यूब into two का स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। तो यहाँ पे दोस्तों माइनस फोर आया तो माइनस फोर आए लिख दे रहा हूँ। ये ये पूरा ब्रैकेट सॉल्व करता हूँ। देखो यहाँ ब्रैकेट है three multiply by minus one का square multiply by minus one multiply by two का स्क्वायर। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे minus twelve, minus twelve J and दोस्तों अब देखते हैं लास्ट वाले का क्या आंसर आता है। Minus one into minus one का क्यूब, सॉरी स्क्वायर हो गया, क्यूब। अब दोस्तों इंटू टू इंटू टू, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे क्या है प्लस फोर, तो ये प्लस फोर यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों के। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया, बट हमें क्या निकालना है दोस्तों, यूनिट वेक्टर निकालना है। हमें क्या करना है दोस्तों, यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे क्या लिखोगे, यूनिट वेक्टर जो उन्होंने लिखा है normal to the surface, same लिखना, मैं इतना ही लिख रहा हूँ। जो भी आपका अभी वेक्टर ये है दोस्तों, इस समय आपका वेक्टर ये है, और सेम इसी वेक्टर का आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे क्या करना है, मैग्नीट्यूड निकालना है। तो वेक्टर आप लिख दो पहले, वेक्टर क्या है दोस्तों, minus four i minus twelve j plus four k, और इसी का मैग्नीट्यूड लोगे तो नीचे दोस्तों मैग्नीट्यूड कैसे आएगा, प्लीज ध्यान देना। अब देखो यहाँ पे माइनस फोर का स्क्वायर, इसी का सेम, यहाँ पे माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, और यहाँ पे दोस्तों सेम फोर का स्क्वायर। तो दोस्तों ऊपर तो सेम आएगा, minus four i minus twelve j और प्लस फोर के, दिख रहा है आपको? थोड़ा सा यहाँ ले लेता हूँ। अब यहाँ पे नीचे अगर आप सॉल्व करने जाओगे तो नीचे क्या आएगा दोस्तों, देखो नीचे का मस्त अपने पास कैल्सी है, माइनस फोर का स्क्वायर प्लस माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे नीचे आंसर कितना है, four under root of eleven. अब आप चाहोगे तो फोर ऊपर से आप कॉमन ले सकते हो। तो देखो अगर मैं फोर बाहर ले रहा हूँ तो अंदर क्या बचेगा, माइनस आई, माइनस फोर के टेबल में थ्री टाइम में आता है ट्वेल्व और प्लस के। अब नीचे क्या आएगा दोस्तों, four under root of eleven, ये फोर फोर कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा, minus i minus three j plus k, और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा, अंडर रूट ऑफ इलेवन। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा पार्ट आपका क्या हो गया दोस्तों, सॉल्व हो गया। इसको और सिंप्लीफाई करना तो आप कर सकते हो, बट इतना आंसर रखोगे तो भी चलेगा। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप आगे देखोगे, अब देखो दोस्तों यहाँ पे पहले मैं चाहता हूँ कि पहले ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, find the directional derivatives, something हमें यहाँ पे दिया है और हमें बोला है एट पॉइंट और इन द डायरेक्शन ऑफ ये। अब अगर आपको कभी भी अगर डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स अगर आपको फाइंड आउट करने बोलते हैं तो आपको पता है कि उसका फॉर्मूला आपको पता है, उसके फॉर्मूले में डेल फाई आता है। तो पहले इनडायरेक्टली आपका पहला काम क्या है दोस्तों, डेल फाई निकालना, फिर उसके बाद तो आपको आराम से सॉल्व करना आएगा। तो देखो मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, फाइंड द डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स। अब देखो दो जो भी हमारा फाई है दोस्तों, four x z cube minus three x square y square z, four x z cube minus three x square y square z, yes. अब दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है in the direction of something दिया है उन्होंने। यहाँ पे सबसे पहले मेरा जो काम है वो मैं पहला करूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहला काम दोस्तों क्या है मेरा, I del phi by del x, J del phi by del y, K del phi by del z. Please ध्यान देना बहुत अच्छे से। अब दोस्तों ये वाला पार्ट तो आपको मैं बहुत एक्सपर्ट बना दिया हूँ। I del phi by del, del phi by del x अगर आपको निकालना है तो इसमें एक्स वाला टर्म है बस वही सॉल्व होगा। तो ये फोर जेड क्यूब वैसे ही रहेगा और एक्स का डेरिवेटिव वन होता है। यहाँ पे अगर मैं देखूं तो दोस्तों जो बचा हुआ पार्ट है, देखो देखो यहाँ पे, जैसे अगर हम ले तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर और जेड ऐसी आएगा इन टू ये वाले का एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना आएगा दोस्तों, टू एक्स, तो ये हो गया। अब प्लस जे, अगर मैं जे सॉल्व करने जाऊं, अब देखो ये वाला पार्ट अब विथ रिस्पेक्ट टू वाई, तो इसमें कोई भी वाई का पार्ट नहीं है तो जीरो हो जाएगा, बस इसमें पार्ट है तो ये देखो minus three x square z तो ऐसे ही रहेगा और वाई का क्या है, वाई स्क्वायर का क्या आएगा दोस्तों, टू वाई। और यहाँ पे दोस्तों इसके बाद हम क्या लिखेंगे, के। अब देखो मैं सॉरी, अब मैं यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू जेड ले रहा हूँ तो इसमें जो जेड वाला टर्म है वो सॉल्व होगा, तो फोर एक्स ऐसे ही है, जेड वाला टर्म का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, three z x square, x raise to n, n देखो एन लिखा, x n minus one, three minus one कितना आएगा दोस्तों, टू। अब ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे देखो दोस्तों three x with respect to z लेना तो जेड का वन आएगा, तो जो बचा वो लिखो थ्री एक्स स्क्वायर और क्या आएगा दोस्तों वाई स्क्वायर। आपने पूरा का पूरा लिख दिया। अब ये लिखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, पॉइंट पुट करना है, कुछ ना कुछ उन्होंने पॉइंट दिया होगा। तो देखो यहाँ पे डेल फाई क्या पॉइंट दिया है दोस्तों उन्होंने, two comma minus one comma two, two comma minus one comma two. अब देखो यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे फोर, यहाँ पे जेड जो है दोस्तों वहां पे क्या आएगा, टू आएगा, तो यहाँ पे टू का क्यूब माइनस, ये देखो ये, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ तो सिक्स हो जाएगा। तो वाई स्क्वायर की जगह पे क्या आ जाएगा दोस्तों, माइनस वन का स्क्वायर, जेड की जगह पे क्या आ जाएगा दोस्तों टू, और एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा दोस्तों टू। तो इस तरह से ये पूरा पार्ट हो गया। प्लस जे, यहाँ पे दोस्तों माइनस थ्री, एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा दोस्तों, हाँ ये, ये भी आप मल्टीप्लाई करके चेंज कर सकते हो। देखो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। एक्स स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर यहाँ पे z मतलब दोस्तों टू और y मतलब दोस्तों माइनस वन। अब दोस्तों यहाँ पे क्या है दोस्तों k, यहाँ पे फोर इंटू एक्स कितना है दोस्तों, देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, इसको भी चेंज कर लो, फोर थ्री जा दोस्तों कितना ट्वेल्व, यहाँ पे x कितना है दोस्तों टू है और z कितना है दोस्तों टू का स्क्वायर माइनस थ्री, x कितना है दोस्तों टू है का स्क्वायर और y कितना है दोस्तों, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, अभी दिखेगा, और दोस्तों y कितना है दोस्तों माइनस वन का स्क्वायर। तो फाइनली हमने पूरा का पूरा पार्ट यहाँ पे लिख दिया। अब हम अपने प्यारे कैल्सी को लेंगे और प्यारे कैल्सी से चीज़ों को सॉल्व करेंगे दोस्तों। देखो यहाँ पे cube minus six minus one का स्क्वायर, यहाँ पे टू, यहाँ पे दोस्तों टू। तो फाइनली यहाँ पे दोस्तों हमने सॉल्व किया तो एट आया, ये हो गया पहला पार्ट हो गया, प्लस प्लस हाँ चलो प्लस ही लिख दे रहा हूँ। हाँ अब हम ये वाला पार्ट सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो देखो यहाँ पे माइनस सिक्स है, यहाँ पे क्या है टू का स्क्वायर, फिर से टू है, फिर से माइनस वन है। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे फोर्टी एट आ रहा है, फोर्टी एट जे। अब दोस्तों यहाँ पे देखते हैं ट्वेल्व टू टू का स्क्वायर माइनस थ्री टू का स्क्वायर और माइनस वन का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे twelve twelve into two into two का square minus three into two का स्क्वायर इंटू माइनस वन का स्क्वायर। तो दोस्तों 84 आ रहा है, कितना आ रहा है 84 के। तो यहाँ पे हमने ये पूरा का पूरा पार्ट हमारा लिख दिया। अब दोस्तों आपको क्या करना है, प्लीज ध्यान देना। ये तो आपने निकाल दिया यहाँ पे, पर आपको क्या करना है दोस्तों, डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है इन द डायरेक्शन ऑफ जो भी लाइन दिया है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें क्या निकालना है दोस्तों, डायरेक्शनल डेरिवेटिव, डेरिवेशन लिख रहा हूँ, अरे यार, directional derivative in the direction of A bar. मैं जानबूझ के ए बार यहाँ लिख रहा हूँ, जो भी मुझे लाइन दिया है उसे मैं ए बार लिख देता हूँ, तो in the direction of A bar हो जाएगा। जो भी मुझे दिया है तो इसे मैं ए बार लिख दे रहा हूँ। Let A bar equal to क्या दिया है दोस्तों, two I plus three J plus क्या है दोस्तों, सिक्स के। तो यहाँ पे जो भी उन्होंने दिया है वो मैं लिख दे रहा हूँ, तो यहाँ पे अब लिखते टाइम मेरे लिए हेल्प हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैं फॉर्मूला कैसे लिखूंगा आपको पता है। यहाँ पे फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों, डेल फाई डॉट, ये देखो डॉट यहाँ पे ऐसे लिख रहा हूँ, ए बार, और नीचे क्या आएगा दोस्तों, मैग्नीट्यूड ऑफ ए बार। अब दोस्तों यहाँ पे इनडायरेक्टली हमें क्या करना है, यहाँ पे जो भी हमें आंसर मिला है, यहाँ पे आंसर क्या मिला है दोस्तों, eight I plus forty eight J plus eighty four K, ये जो हमें आंसर मिला है इसका डॉट प्रोडक्ट निकालना है किसके साथ दोस्तों, ये ए के साथ, two I plus three J plus six K. बहुत ही ईजी है इसका डॉट प्रोडक्ट निकालना। और नीचे दोस्तों हमें क्या करना है, ए का मैग्नीट्यूड लेना है, मतलब टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर और सिक्स का स्क्वायर। तो हमने यहाँ पे सभी चीजें लिख दी है। अब आपको यहाँ पे डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स का क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे ध्यान से अगर अच्छे से देखते हो तो देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले ये जो नंबर है इसको मल्टीप्लाई कर दो, eight multiply by two plus forty eight multiply by three plus eighty four multiply by six. तो दोस्तों यहाँ पे हमें सिक्स सिक्सटी फोर मिला। अंडर रूट में जो आंसर आया देखते हैं नीचे, अंडर रूट में दोस्तों हमारा आंसर क्या है, टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, तो अन-, नीचे आंसर सेवन आया। तो दोस्तों six sixty four divide by seven, हाँ, तो आप इतना आंसर रख सकते हो। तो दोस्तों ये आपका फाइनल डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स आपको क्या हो गया दोस्तों, मिल गया। अब चलते हैं दोस्तों इसी टाइप में अलग-अलग क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखो जो क्वेश्चन है, find the directional derivatives something यहाँ पे हमें दिया है in the direction of the line. अब दोस्तों अगर आप देखोगे in the direction of the line बाकी सब सेम है। आप यहाँ पे देखो आपको फाई दिया है, इस फाई के हेल्प से दोस्तों आप क्या करोगे, इस फाई के हेल्प से ये आपने फाई लिख दिया, आप यहाँ पे डेल फाई तुरंत क्या कर दोगे, फाइंड आउट कर दोगे, आपको आ जाएगा। बट प्रॉब्लम ये होगा कि जब आप डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स फाइंड आउट करने जाओगे तो आप लिखोगे यहाँ पे डेल फाई और यहाँ पे डॉट, यहाँ पे क्या होता है दोस्तों ए बार और मैग्नीट्यूड ऑफ ए बार। तो यहाँ पे ए बार क्या है वही समझना सबसे बड़ा टेंशन वाला क्वेश्चन है, इसलिए ये क्वेश्चन भी एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये देखो हमने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था कि कभी भी अगर यहाँ पे नीचे जो दिखाई दे रहा है वैल्यूज ये क्या है, डीआरएस है, तो उससे ही हमें क्या करना है, अपना ए बार बनाना है। तो यहाँ पे डीआरएस क्या है दोस्तों, three I plus four J और प्लस क्या आएगा दोस्तों फाइव के। तो यहाँ पे समझना ए बार आपका ये है और इसी का आप मैग्नीट्यूड निकालना, ये तो आपको निकालने बहुत अच्छे से आएगा, तो बहुत अच्छे से मैंने सीखा है। तो ये वाला क्वेश्चन आपको दोस्तों सॉल्व करना है। मैं चाहता हूं कि कोई भी क्वेश्चन आपसे स्किप ना हो। अब दोस्तों देखो इस टाइप का क्वेश्चन है यहाँ पे, Find the direction derivatives, यहाँ पे समथिंग दिया है और आ, हमें आ, क्या करना है दोस्तों, ए क्या दिया है at point A in the direction of A B, in the direction of A B बोला है दोस्तों, और हमें बी वाला पॉइंट दिया है। तो देखो यहाँ पे सेम क्वेश्चन है पर तरीका अलग है, इसलिए ये क्वेश्चन भी मैं आपको सॉल्व करा के देना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो फाइव है, तो फाइव का वैल्यू क्या है दोस्तों, x raise to four plus y raise to four plus z raise to four at the point ये दिया है हमें। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, डेल फाई निकालेंगे। डेल फाई का फॉर्मूला सभी को याद है, I del phi by del x j del phi by del y and k del phi by del z. अब देखो ये जो है इसको अलग अलग नोटेशन से बुलाते हैं, तो आपके कॉलेजेस में अलग बोलते होंगे टीचर्स, तो टेंशन मत लेना। अब दोस्तों देखो यहाँ पे डेल फाई है, ये आई है, यहाँ पे देखो del phi by del x हमें निकालना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। अगर मैं सॉल्व करूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, n x n minus one, मतलब एन मतलब four x n minus one मतलब थ्री, और ये दोनों तो जीरो हो जाएंगे। प्लस अगर मैं यहाँ पे जे निकालूंगा तो बस वाई वाला निकालूंगा, एक्स वाला और जेड वाला जीरो हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों। और यहाँ के वाला अगर मैं निकालता हूँ तो बस यहाँ पे जेड वाला निकलेगा, तो क्या आएगा दोस्तों फोर जेड, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों क्यू। अब यहाँ पे अगर मैं इस वैल्यू को फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूँ तो क्या आएगा दोस्तों फोर एक्स क्यूब आई, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर वाई। एक काम करो पहले वैल्यूज हम पुट कर दे रहे हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे डेल फाई कौन सा पॉइंट बोला है, at point one comma minus two comma one, one comma minus two comma one. अब अगर मुझे निकालना है तो आई, एक बार पॉइंट देख लो, परफेक्ट है, यस। अब यहाँ पे देखो फोर है, एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों वन का क्यूब। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इस क्वेश्चन का बहुत अच्छा प्रैक्टिस आपको हो गया होगा, माइनस टू का क्यूब, और यहाँ पे दोस्तों के है, यहाँ पे फोर, और यहाँ पे दोस्तों जेड है, तो फिर से यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन का क्यूब। अब इस तरह अगर आप इसे सॉल्व करते हो तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर आई, यहाँ पे अगर सॉल्व करते हो तो दोस्तों देखो यहाँ पे तो माइनस एट है, four multiply by minus two का क्यूब माइनस थर्टी फोर, तो दोस्तों माइनस थर्टी टू जे, और इसे अगर मैं सॉल्व करूंगा तो फोर के, तो यहाँ पे ये हमें दोस्तों क्या मिल गया डेल फाई। अब ये डेल फाई तो सभी को निकालने आएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इसके बाद दोस्तों क्या बोला, in the direction of A B. अब वहां पे क्या बोलते थे, in the direction of line, तो लाइन देंगे तो उस लाइन को लेके हम सॉल्व कर सकते हैं। तो but in the direction of A B दिया है, तो ए बी मतलब क्या होता है दोस्तों, हमने ये ट्वेल्थ में पढ़ा है बी माइनस ए बार। ये हमेशा पोजीशन वेक्टर बी में से पोजीशन वेक्टर ए को माइनस कर दोगे तो ए बी आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे ए क्या है और बी क्या है वो कैसे आप निकालोगे, तो ए दोस्तों यहाँ पे ए का जो भी वैल्यूज होगा, देखो वन माइनस टू वन है तो इसको वन मल्टीप्लाई आई को होगा तो आई हो जाएगा, माइनस टू क्या हो जाएगा जे, और plus one multiply by k, k हो जाएगा। सेम ऐसी आप बी बार इससे निकालोगे तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू आई, plus six J और माइनस के। अब दोस्तों यहाँ पे बी आप लिखोगे तो बी क्या आएगा? Two I plus six J minus K और ए क्या आएगा दोस्तों? I minus two J plus K. मैं जानबूझ के यहाँ पे ब्रैकेट लिया हूँ क्योंकि माइनस साइन है। फाइनली अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो two I plus six J minus K minus I plus two J minus K. अब दोस्तों यहाँ पे टू आई माइनस आई कितना हो जाएगा? आई सिक्स जे यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? एट जे यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? माइनस टू के। तो इस तरह से यहाँ पे हमें ये क्या हो गया दोस्तों? ए बी वेक्टर। अब in the direction of A B vector मिल गया तो आपको अब क्या निकालना है दोस्तों? यहाँ पे थोड़ा सा इसको ऊपर लूंगा, हमें डायरेक्शन डेरिवेटिव्स फाइंड आउट करना है। तो आपको फॉर्मूला पता है दोस्तों, डेल फाई। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों? इन दी डायरेक्शन ऑफ, पहले हम क्या लेते थे? ए बार, वैसे अब in the direction of A B है तो ए बी बार आएगा और नीचे इस ए बी बार का क्या आएगा दोस्तों? मैग्नीट्यूड। अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखो कि इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यस, अब यहाँ पे ये डेल फाई है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ये देखो यहाँ पे four I minus thirty two J और प्लस फोर के, और यहाँ पे ए बी क्या है दोस्तों? I plus eight J minus two K, ये हो गया और ये आपका हो गया पूरा का पूरा। Then इसके बाद magnitude of A B bar है यहाँ पे, तो अगर आप यहाँ पे magnitude of A B bar अगर आप निकालने जाते हो तो दोस्तों जो आपका ए बी है उसी को आप निकाल लो। तो यहाँ पे आगे आई के आगे कुछ नहीं तो वन आएगा, जे के आगे दोस्तों एट है और यहाँ पे माइनस टू है के के आगे। तो फाइनली दोस्तों आपको पता है इसे सॉल्व कैसे करते हैं। फिर से एक सम ले ले रहा हूँ। देखो फोर जो है वन से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों? फोर वन जा फोर। Then दोस्तों इसके बाद माइनस थर्टी टू जो है दोस्तों माइनस, या तो मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूँ, आप कर लेना। देखो फोर किससे मल्टीप्लाई होगा दोस्तों? वन से, प्लस यहाँ पे माइनस थर्टी टू दोस्तों किससे मल्टीप्लाई होगा? माइनस थर्टी टू यहाँ एट से मल्टीप्लाई होगा, प्लस फोर किससे मल्टीप्लाई होगा दोस्तों? माइनस टू से। तो ये माइनस टू सिक्सटी आया और नीचे दोस्तों आंसर क्या आएगा? वन प्लस एट का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे under root of sixty nine, मतलब आड़म तोड़म ही आंसर आता है, उसका टेंशन मत लेना। तो फाइनली दोस्तों ये क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर दिया। तो अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इस टॉपिक में आपको बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस आ गया होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस भी हमने सॉल्व कर लिए। साथ में दोस्तों अब लगभग ये है, अब एंगल्स वाले जो क्वेश्चन है और कुछ प्रूफ के क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगा। एंगल बिटवीन टू सरफेस, वो क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे।
और नेक्स्ट लेक्चर भी बहुत मजेदार होने वाला है। देन इसके बाद दोस्तों उसके आगे के लेक्चर्स में आएंगे, मतलब तीन लेक्चर्स में हम कोशिश करेंगे पूरा का पूरा टॉपिक कवर कर दें। तो ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है, तीन या चार लेक्चर्स लगेंगे, देन इसके बाद हम इंटीग्रल पे आ जाएंगे। क्योंकि मैं अपने वीडियोस में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे डायरेक्शन डेरिवेटिव्स की मैंने दो सम्स कराया, तीसरा एक और सम मैंने एक्सप्लेन भी किया है, दो सम तो मैं खुद से लिखा हूँ। तो मैं कोशिश करता हूँ कि अगर मैं एक सम बताता तो मैं बोल देता कि मैंने पढ़ाया, पर एक सम पढ़ाने से नहीं होगा दोस्तों, और भी सम का आपका मैं इतना कराया इसके बाद भी आपको एक दो सम का प्रैक्टिस करना चाहिए, क्योंकि यूनिवर्सिटीज का आप जब पेपर देखोगे तो पेपर देखने के बाद आप अगर वीडियोस कंपेयर करोगे, मेरे वीडियोस सामने रखो और पेपर रखो, फिर आपको देखो क्या मजा आएगा। तो वीडियो देखना बड़ी बात नहीं होती है, उसके बाद आपको प्रैक्टिस भी करना है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।